अपने बच्चों से ये क्यों नहीं कह सकते कि भाई आप लोग थोड़ा थोड़ा समय राजनीती में दो समाज को राजनीती में समझाओ इने तैयार करो समाज को तैयार करना पड़ेगा जबी तुमारा उधार होगा वरना तो ये अंद्विश्वास में फसाए हुए हैं जाते हैं वहां दूना कराने और जो जिम में वो भी चला जाता है वापिस नहीं आता जो है ये महिलाएं आप लोग महिलाओं पर बहुत आरोप लगाते हो और ये भी नहीं मानती ये भी बहुत जो है बारे सुक्रवार के बिरत रखती हैं नोरात्री के बिरत रखती हैं आ आपको ध्यान देना है, अगर अच्छी लगे तो उस पर अमल करना, अच्छी ना लगे तो अमल मत करना, एक गाउ में साधी होकर आई थी, बहु की सास बोली, के चल बेटर तुझे देवी के दर्सन करा लगू, मंदर में चलते हैं, बहु ने का हाथ चलो माजी, पूजा पा सामने सेर खने हम खा जाएंगे, घर वापिस चलते हैं, सास बोली, बहु तो सीधी आ गई, मेरे तो परवार का सत्यनास हो गया, बोली, अरी ये तो पत्थर के सेर हैं, देख नहीं रही, ये खा नहीं सकते, बहु ने का माजी ने खा सकते, चलो, जब मंदर के तुआर के प गाय के दूद को पिये जाता है, मैं घर से बालती ले आँ और इसका दूद निकाल के घर ले चलंगे, सास ने मारा अपने सिर महार, बोली, बहु तो बिलकुल पागल आगे, मेरे तो बेटे का सत्यनास हो गया, अरी तु अंदियत दिखाईने देती, पागल है, पत्थर की नहीं दूद दे सकते हैं, न दूद पी सकता है, बहु बोली, नहीं पी सकता है, जब मंदर के अंदर पहुची, तो सास बोली, बेटे मांगले ते बीच बेठी है, बहु ने चारातर भूम्पर के देखा कहा माजी, अरी ये ना बेठी, माजी मुझे तो ऐसे लगे जैसे पत्थर की हो, आप पूरे अलवर की महिला इसी से मांगती है, तू भी मांग ले, बहु ने कहा माजी मांगने से पहले मेरी बासनो, जब पत्थर के सेर हमें खा नहीं सकते, पत्थर की गाय दूद देने सकती, पत्थर का पकड़ा दूद पी नहीं सकता, तो ये पत्थर की देवी भी मुझे कुछ देने वाली नहीं है मेरी देवी तो तुम हो साथ छाथ देवी हो जिन्दा देवी हो मैं तुम्हारी इस्षेवा करूँगी तो बदले मुझे प्यार और सम्मान मिलेगा लेकिन आज उल्टा हो रहा है जो घर में असली देवी बेटी है मा बहन बहु बेटी के रूप में बेटा मा पे दंडा चला रहा है उसको गाली तेरा अत्मानित कर रहा है और वो पत्थर की मा पे जाके रोच जोर से बोलो जे माता की जोर से बोलो जे असली मा पे दंडा नकली पत्थर की माँ पे लड़ो तुम्हारा भला होने वाला नहीं है जब तक इस पत्थर की माता का पीछा नहीं छोड़ोगे पत्थर की देवी का पीछा नहीं छोड़ोगे असली देवी जो घर में बैठी है मा बहन बहु बैठी के रुप में जब तक इसका सम्मान करना नहीं सीखोगे तुम्हारा भला होने वाला नहीं है ये असली टेवी दोस्तो सब्क्राइब कीजिए तहल का न्यू सेवन को और प्रेस कीजिए इस घंटे को ताके आप देख सकें बहतरीन वीडियोस वो न्यू सब से पहले